Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे वेज मंचूरियन। वेज मंचूरियन जब हम घर में बनाते हैं तो कई बार या तो उसकी बॉल्स ऑयल में क्रैक हो जाती हैं, उसमें थोड़ा सा ऑयल भर जाता है या फिर ग्रेवी का वो परफेक्ट टेक्सचर नहीं आ पाता जो हम रेस्टोरेंट में खाते हैं। तो आज इस वीडियो में हम वो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करेंगे जिससे आप perfect restaurant style veg Manchurian घर पर बना सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हम एक कप बंद गोभी लेंगे जिसे हमने कद्दूकस कर लिया है। आधा कप गाजर, इसे भी हमने ग्रेट कर लिया है या कद्दूकस कर लिया है। एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन ले लेंगे। एक बड़ा चम्मच ही बारीक कटा हुआ अदरक लेंगे। मंचूरियन बनाने में आप बारीक कटा हुआ अदरक लहसुन ही लें, पेस्ट ना लें। एक छोटी चम्मच हरी मिर्च बारीक कटी हुई लेंगे। दो बड़े चम्मच हरा धनिया बारीक कटा हुआ। दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर लेंगे और पाँच बड़े चम्मच हम इसमें मैदा लेंगे। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें, मैंने यहाँ डेढ़ छोटी चम्मच लिया है। एक चौथाई छोटे चम्मच baking powder लेंगे। एक छोटी चम्मच soya sauce, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर लेंगे। अब हम इन सारे Ingredients को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये अभी ज़्यादा वाटरी लग रहा हो या मिक्सचर आपको पतला लग रहा हो तो आप इसमें मैदा और डाल सकते हैं या फिर आप पहले से ही सब्जियों को अच्छे से निचोड़ लें तो उसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा, एक्स्ट्रा मॉइस्चर निकल जाएगा, तो आपको ज़्यादा मैदा या कॉर्नफ्लावर डालने की ज़रूरत नहीं रहेगी। हमारे ये मिक्सचर बिल्कुल सही तैयार हो चुका है। तो अब हम इसमें से सारी बॉल्स बना लेंगे। आप ध्यान रखें कि जब आप ये बॉल्स बना रहे हैं तभी आप ऑयल को गर्म करने के लिए रख दें जिसमें हमें फ्राई करना है, क्योंकि हमने इसमें नमक डाला है। नमक डालने से मिक्सचर थोड़ा सा पतला हो जाता है। तो आप उसी टाइम जब आप ये बॉल्स बनाएं उसी टाइम ही आप इसे फ्राई कर लें, ज़्यादा देर इस मिक्सचर को ना रखें। हमने सारी बॉल्स बना ली हैं। तो अब हम एक कटोरी में या एक बॉल में हमने तीन से चार चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है और इन सारी बॉल्स को हम कॉर्नफ्लावर से कोट कर देंगे और जो एक्स्ट्रा कॉर्नफ्लावर होगा इस तरह से निकाल देंगे। ऐसा करने से इसमें ऑयल नहीं भरेगा और ये क्रिस्पी बनी रहेंगी ऊपर से। और दूसरा, ये जब आप इसको ग्रेवी में डालेंगे तो ये बहुत जल्दी सॉगी नहीं होगी, ये ऊपर से क्रिस्पी और अच्छा इसका टेक्सचर रहेगा और अंदर से ये सॉफ्ट रहेंगी baking powder की वजह से। इस तरह से हमने सारी बॉल्स तैयार कर ली हैं। हमने ऑयल को पहले से ही गर्म कर लिया है। अब हम इसमें एक एक करके ये बॉल्स डाल देंगे। हमने इन्हें कॉर्नफ्लावर से कोट किया है जिसकी वजह से इनकी शेप बिल्कुल परफेक्ट आई है और ये फटेंगी भी नहीं और इसमें ऑयल भी नहीं आएगा।
हम इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। डालते ही आप इसे ना पलटें। एक से दो मिनट बाद जब ये नीचे से अच्छे से सिक जाएँ, तब आप इसे पलटेंगे तो ये टूटेंगी भी नहीं। और ये आप देख सकते हैं, इसके ऊपर हल्का हल्का सा ब्राउन कलर आ चुका है। ये अच्छे से फ्राई हो गई हैं तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। हमारी सारी बॉल्स फ्राई हो चुकी हैं और ये बहुत ही परफेक्ट शेप आई है और इनका ये अंदर से भी बहुत ही सॉफ्ट और ऊपर से क्रंची है। ये आप देख सकते हैं इसके अंदर का टेक्सचर। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। अब हम नेक्स्ट स्टेप की चलते हैं। इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। इसके लिए जो हमारा कॉर्नफ्लावर बचा था बाउल में, ये डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लावर है। इसमें मैं वन फोर्थ कप पानी डाल रही हूँ और इसकी एक स्लरी तैयार कर लेंगे। और जिस कढ़ाई में हमने ये बॉल्स फ्राई करी थी, उसमें से सारा ऑयल निकाल देंगे और सिर्फ दो से तीन चम्मच ऑयल रखेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच अदरक बारीक कटा हुआ। मंचूरियन में अदरक और लहसुन का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। दो छोटे चम्मच ही हम इसमें लहसुन डालेंगे। आप इसमें बारीक कटा हुआ ही यूज़ करें, पेस्ट यूज़ ना करें। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच ही स्प्रिंग अनियन का वाइट पार्ट डालेंगे, जो हरे प्याज का वाइट वाला पार्ट रहता है। और ये सब अच्छे से ब्राउन हो चुका है तो अब हम इसमें दो चम्मच बंद गोभी डालेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ। इनको एक मिनट के लिए सौते कर लेंगे। अब हम इसमें एक कप पानी डालेंगे। आप जितनी ग्रेवी बनाना चाहते हैं, अगर पतली बनाना चाहते हैं या ग्रेवी वाला मंचूरियन बनाना चाहते हैं तो उस हिसाब से आप इसमें पानी और सॉसेज ऐड कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा कम ग्रेवी का बना रही हूँ। इसमें मैंने एक छोटे चम्मच soya sauce, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, एक चौथाई छोटे चम्मच काली मिर्च पाउडर डाला है, एक बड़ा चम्मच सिरका डाला है। आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो सिरका कम डालें। एक चम्मच ही टमाटो केचप डालेंगे और डेढ़ चम्मच हम इसमें चिली सॉस डाल रहे हैं। आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं चिली सॉस। और ये कॉर्नफ्लावर स्लरी जो हमने तैयार करी थी वो इसमें डाल देंगे। हमने गैस का फ्लेम लो किया हुआ था तो अब हम इसको हाई पर कर देंगे ताकि इसमें एक अच्छा सा उबाला आ जाएगा और इसका कलर और टेक्सचर भी चेंज हो जाएगा। आप देखेंगे तो ये आप देख सकते हैं इसमें एक अच्छा सा उबाला आ चुका है। इसमें एक कॉर्नफ्लावर की वजह से इसमें एक ग्लेस भी आ गया है और जो ग्रेवी का टेक्सचर है वो भी परफेक्ट हो चुका है।
अब हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा प्याज डाल देंगे, स्प्रिंग अनियन का ग्रीन पार्ट। और ये ग्रेवी बिल्कुल तैयार है, हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम इसमें मंचूरियन बॉल्स डालेंगे जो हमने फ्राई करी थी। आप पहले से एकदम मिक्स ना करके रखें, जब आपके गेस्ट आने वाले हों या जब आपको सर्व करना हो तभी आप इसमें बॉल्स डाल के और गरम करें, वरना आप पहले इन्हें अलग-अलग ही रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। अब हम इन्हें गर्मा-गर्म सर्व करेंगे और आप देख सकते हैं इसकी ग्रेवी और ये मंचूरियन कितने बढ़िया लग रहे हैं और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। अब हम इनके ऊपर थोड़ा सा हरा प्याज या स्प्रिंग अनियन का ग्रीन पार्ट डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटी हुई कच्ची अदरक डालेंगे और थोड़ा सा सफ़ेद तिल या सेसमे सीड्स डाल देंगे। और लीजिए, हमारा वेज मंचूरियन बन करके तैयार है। आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching.